Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूँ tabita और हम लोग कर रहे थे organising चैप्टर। organising चैप्टर में काफ़ी सारे टॉपिक हमने कर लिए थे। आज के इस वीडियो में delegation हम लोग कवर करेंगे। delegation का क्वेश्चन एग्जाम में आता है जो कि काफ़ी कंफ्यूजिंग रहता है अगर हमें इसका असली मतलब या सही से मतलब नहीं पता है तो। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इसके मीनिंग से कि delegation होता क्या है। देखो, बिजनेस में मैनेजर के ऊपर काफ़ी सारा बर्डन होता है, उसको बहुत सारे काम करने होते हैं और उनमें से कुछ काम ऐसे होते हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, राइट। तो इस केस में ना मैनेजर जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम है वो तो अपने पास रखता है कि चलो ये मैंने आज की डेट में फिनिश करने हैं, और जो थोड़े से हल्के फुल्के काम हैं, हल्के फुल्के नहीं लेकिन उससे थोड़े से कम इंपॉर्टेंट है, वो काम वो अपने सबॉर्डिनेट्स को दे देता है कि भाई तुम कर दो ये काम, राइट। तो इसे delegation कहा जाता है। क्या था, बहुत सिंपल था ना, अपने काम को दूसरों से करवाना, वो तो हमें बखूबी आता है, यानी कि अपना काम किसी और पे थोप देना तो वो हमारा क्या है, हमारी कला है, है ना। इस तरीके से मैनेजर्स क्या करते हैं, अपने काम जब अपने सबॉर्डिनेट से कराते हैं तो उसे delegation कहते हैं, ठीक है। अब देखो, मजाक से हटकर एक चीज़ बताती हूँ, इसमें तीन एलिमेंट्स मिलते हैं। तीन एलिमेंट्स कौन से होते हैं? एक होता है अथॉरिटी, रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड अकाउंटेबिलिटी। ये क्या है? यानी कि जब भी आप अपना काम किसी और से कराते हो तो उसमें आप उसे अथॉरिटी देते हो। अथॉरिटी मीन्स आप उसे राइट they रहे हो कि भाई तू ये काम कर सकता है, मैं तेरे को राइट दे रहा हूँ, तेरे को मार्केट से जो भी सामान लाना है इस काम को करने के लिए तू लेके आएगा। तो आपने क्या किया, अथॉरिटी दे दी उसको। सेकेंड चीज़ आती है इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी। रिस्पॉन्सिबिलिटी मतलब उसको ऑब्लिगेशन देना कि अब ये तेरी जिम्मेदारी है। ऑब्लिगेशन मीन्स जिम्मेदारी, तुझे ये काम करना ही करना है भाई, अब तेरी जिम्मेदारी है, तेरे को कंप्लीट करके देना, बिकॉज मैं तो अब कोई और काम करूंगा जो मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपने उसको अधिकार दिया, यानी कि आपने उसको अथॉरिटी दी और उसके साथ साथ उसे क्या दिया, उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी भी दी कि भाई करना है, ये मत समझ कि भाई ऐसे ही मेरे मैनेजर ने दे दिया था मैं तो टाल दूंगा, नहीं, आपको टालना नहीं है, उस चीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी है। थर्ड चीज़ इसमें आती है अकाउंटेबिलिटी। अकाउंटेबिलिटी मीन्स होता है आंसरेबिलिटी, यानी कि जब भी हम डेलीगेट, अ, अपने टास्क को करते हैं तो उसमें अकाउंटेबिलिटी होना यानी कि आंसरेबिलिटी होना भी ज़रूरी है कि अगर ये काम नहीं हुआ तो क्यों नहीं हुआ, क्या रीज़न था काम को कंप्लीट ना करने का, या क्यों नहीं हुआ रीज़न, ठीक है। तो आंसरेबिलिटी उसे कहते हैं, ठीक है। ये नहीं कि नहीं अच्छा सर नहीं हुआ हमसे काम, तो बोले ओके कोई बात नहीं बाद में कर लेना, नहीं, ये चीज़ नहीं होगी, यू आर अकाउंटेबल, ठीक है। अकाउंटेबिलिटी रहती है इसमें, आंसरेबिलिटी रहती है जब भी हम काम को डेलीगेट करते हैं। गाइस अब इसकी एक बुक की लैंग्वेज देखते हैं डेफिनेशन में। Delegation is a transfer of authority from superior to subordinate. Delegation क्या है, हमने अपनी अथॉरिटी को कहाँ से ट्रांसफर करा, सुपीरियर से सबॉर्डिनेट। बड़ा बंदा ही अपने एम्प्लॉयज़ को अपने राइट्स दे सकता है ना, कोई भी चीज़ की पावर दे सकता है। अब सुपीरियर ही देगा अपने सबॉर्डिनेट्स को, सबॉर्डिनेट तो देगा नहीं कि सर जाइए जरा काम करके आइए, तो वो चीज़ नहीं हो सकती। तो ये क्या है, delegation is the transfer of authority from superior to subordinate, entrustment of responsibility, और इसके साथ साथ हमने उसको क्या दिया, रिस्पॉन्सिबिलिटी दी, and creation of accountability for performance, और हमने एक अकाउंटेबिलिटी क्रिएट कर दी कि भाई जिम्मेदारी तो है और अगर काम नहीं हुआ तो आंसरेबिलिटी भी है कि आपको आंसर देना पड़ेगा कि क्यों नहीं हुआ। तो creation of accountability for performance which helps a manager to extend his area of operation, जिससे मैनेजर को अपना एरिया क्या एक्सटेंड हो जाता है क्योंकि वो अपना काम की, आ, मतलब उस पर्सन से करा रहा है और अपना ध्यान मेन एरियाज पे लगा रहा है। सो delegation का मतलब समझ आया गाइस। delegation के तीन एलिमेंट्स है। एक तो सबसे पहला है हमारा authority, responsibility and third one is accountability, यानी कि तीनों का होना ही इसमें नेसेसिटी है जब भी हम कोई काम किसी को डेलीगेट करते हैं, राइट। अब जनरली जब भी हम लोग डेलीगेट करते हैं तो उसके Principles आ जाते हैं। Principles क्या होते हैं देखो, यानी कि delegation में क्या बेस है, प्रिंसिपल मीन्स उसका बेस क्या है। तो देखो सबसे पहले कहा जाता है for effective delegation the authority granted must be commensurate with the assigned responsibility. इसका अगर सिंपल से मैं बोलूँ ना तो authority must be equal to responsibility, यानी कि आप किसी बंदे को अगर राइट देते हो किसी काम का, ठीक है, पावर दे रहे हो कि तू ये काम कर सकता है और उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी भी दे रहे हो, ठीक है, कि तुझे ये काम करना ही करना है, यू ऑब्लिगेशन डाल दिया आपने उसके ऊपर, जिम्मेदारी डाल दिया है, तो देखो ये दोनों चीज़ें इक्वल जानी चाहिए। अब आप थोड़े से कंफ्यूज हो रहे होंगे कि इसका क्या मतलब हुआ। जैसे मैं आपको एक बात बताती हूँ कि अथॉरिटी आप ना, जैसे एक सपोज करो मैनेजर था मिस्टर ए, ठीक है, मिस्टर ए ने क्या किया, उसके अंदर एक काम करता था सुभाष नाम का लड़का, ठीक है, उसने सुभाष को बोला कि सुभाष तुझे आज की डेट में ना 500 यूनिट प्रोडक्ट की कंप्लीट करनी है। सुभाष ने बोला ओके सर। अब 500 यूनिट के लिए ना उसको मार्केट जाने में जो सामान चाहिए था वो अलाउ नहीं किया, यानी कि आपने उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी तो दे दी कि भाई काम करना है, लेकिन उसको राइट नहीं दिया, उसको अथॉरिटी नहीं दी कि वो मार्केट से सामान ला सके 500 यूनिट का, तो क्या वो काम कंप्लीट हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। यानी कि आप उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी दे रहे हो लेकिन अथॉरिटी नहीं दे रहे, ठीक है, तो भी काम कंप्लीट नहीं हो पाएगा। दूसरी चीज़ आती है कि आपने उसको अगर अथॉरिटी दे दी कि भाई सुभाष तेरे को ना मार्केट से जितना सामान चाहिए तू ले आ, बस 500 यूनिट बना दे, तो अब आपने क्या किया, जितना सामान चाहिए तो ले आ, मतलब आपने उसको राइट्स तो बहुत ज़्यादा दे दिए लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी कम दी है, तो वो क्या करेगा, उस काम का मिसयूज़ कर लेगा। वो अब क्या करेगा, मार्केट तो जाएगा, जितना सामान चाहिए लेके आएगा, समझ रहे हो आप इस बात को? यानी कि अथॉरिटी, आप अगर किसी को अधिकार देते हो किसी का, काम को करने का, तो उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बराबर से दो, उतनी जितनी उसको ज़रूरत है उस काम को करने के लिए। अगर आप ज़रा सी भी कोई चीज़ ज़्यादा या कम कर दोगे आपका काम बिगड़ जाएगा। ज़्यादा अधिकार देने से वो उसका मिसयूज़ करते हैं और ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी देने से वो उस काम को कर नहीं पाते हैं। राइट गाइज, तो ये था कि आप जब भी राइट्स uh, यानी कि अथॉरिटी ट्रांसफ़र करते हो तो it must be equals to the responsibility. Second cheese, delegation does not means abdication. Delegation का मतलब ये नहीं है एब्डिकेशन। एब्डिकेशन मतलब क्या होता है? छुटकारा पा लेना। आपने अगर मैनेजर ने अपना काम अपने सबॉर्डिनेट को दे दिया तो क्या उसने, मैनेजर ने छुटकारा पा लिया अपने काम से? नहीं। एट लास्ट रिस्पॉन्सिबल कौन है? सुपीरियर। यस, एट लास्ट जो रिस्पॉन्सिबल है वो सुपीरियर ही रहेगा। यानी कि अगर मिस्टर ए ने सुभाष को कोई काम दिया था ना, तो मिस्टर ए ही रिस्पॉन्सिबल है, सुभाष नहीं है, क्योंकि ये काम जो था ना मिस्टर ए का था, मिस्टर ए को करना था बट वो नहीं कर रहे थे, इसलिए उन्होंने सुभाष को दे दिया था। आप समझ रहे हो इस बात को? अगर जनरल मैनेजर आके पूछेगा तो क्या वो सुभाष से पूछेगा? नहीं, वो मिस्टर ए से पूछेगा कि हाँ जी मैंने आपको काम दिया था, करा या नहीं करा। ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान रखना है कि delegation does not means abdication. इसका मतलब ये नहीं होता कि आपने जब डेलीगेट कर दिया तो भाई मेरी तो अब सारी चिंताएं खत्म। नहीं, ऐसा नहीं है। चिंता अगेन सुपीरियर की ही बनी रहती है उस काम को करने की, एंड ही इज़ अकाउंटेबल कि भाई अगर काम नहीं हुआ तो उसी की जिम्मेदारी है, तो सुभाष सही से काम करे इसकी जिम्मेदारी भी सुपीरियर की है। और इसको the principle of absoluteness of accountability कहा जाता है, यानी कि एब्सोल्यूटनेस ऑफ अकाउंटेबिलिटी यानी कि जो आंसरेबिलिटी है, जो जिम्मेदारी है, वो अभी भी बरकरार रहेगी किसके ऊपर? सुपीरियर के ऊपर। सुपीरियर अपना पल्ला नहीं झाड़ सकता, सर मैंने तो इसको बोला था इसने करा नहीं, तो ये चीज़ नहीं रहेगी। भाई आपने उसको बोला तो वो आपका सबॉर्डिनेट है, बट सर ने तो आपको बोला था ना, तो ये चीज़ ध्यान रखनी है। थर्ड चीज़, the authority granted to a subordinate can be taken back and redelegated to another person. यानी कि बहुत सिंपल सा है, मैंने अभी सुभाष को काम दिया था, जब मुझे लगा यार सुभाष नहीं कर पा रहा, ये बंदा एम ही है, तो अब क्या करेंगे हम अपना काम रमेश को दे देंगे। यानी कि आप उससे अपने अधिकार ले सकते हो, आपने जो काम उसको डेलीगेट किया था यार ले लो, नहीं कर पा रहा वो उससे मत कराओ, दूसरे बंदे से करा लो, बहुत सिंपल सी बात है ना। सो, जो भी आपने डेलीगेट किया है कैन बी टेकन बैक, हम उसे ले सकते हैं, and redelegated to another person, हम उसे दूसरे पर्सन को भी दे सकते हैं। तो delegation की ये थे तीन प्रिंसिपल। आई होप आप लोगों को समझ आए होंगे गाइस। और इसका मीनिंग जो भी था, मतलब जो भी था नहीं, मतलब जो मीनिंग हमने समझा है, जिसमें भाई तीन चीज़ें होनी बहुत ज़रूरी है, authority, responsibility and and accountability. तो ये चीज़ें delegation में आती है, जब एक बंदा अपना काम दूसरे बंदे से कराता है तब उसे delegation कहा जाता है।